नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों MSc honours economics five year integrated course वाले बच्चों की First Merit List आउट हो चुकी है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स थे जिनके कमेंट्स आ रहे थे कि MSc Honours Economics जो है उनके बारे में आप एक वीडियो बना के ज़रूर बताएं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, टोटल इसमें 17 सीट हैं जो अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से डिवाइड की हुई हैं। सबसे पहले नंबर आता है ऑल इंडिया जनरल कैटेगरी का, तो इनकी मेरिट लिस्ट 102% से शुरू होती है और 100.2 पे रुक जाती है। दोस्तों, उसके बाद हरियाणा जनरल कैटेगरी की जो सीट्स हैं वो 99.8 से शुरू होती हैं और 91% पे उनकी जो कट ऑफ है वो रुक जाती है। उसके बाद एक सीट जो है हरियाणा इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के अंडर 87.6% पे फिल हो जाती है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें हरियाणा शेड्यूल कास्ट की, दो सीटें हैं जो 87.6 और नाइन्टी सॉरी एट्टी सेवन पॉइंट सॉरी 90.2 और 85.4 पे फिल हो जाती हैं। उसके बाद दोस्तों नंबर आता है हरियाणा डिप्रीव्ड शेड्यूल कास्ट का, जो 89.6 पे फिल हो जाती है। दो सीटें जो हैं बैकवर्ड क्लास बी के लिए हैं जो 86.8 और 80.8 पे फिल हो जाती हैं। इस प्रकार जो 17 सीट हैं टोटल वो फिल हो जाती हैं। दोस्तों जो स्टूडेंट्स अभी वेटिंग में हैं, जिन्होंने फॉर्म अप्लाई कर रखा है, जिनका नाम First Merit List में नहीं आया, तो काफ़ी स्टूडेंट्स हैं वो पूछते हैं कमेंट्स में कि हमारा नाम फर्स्ट में नहीं आया, क्या सेकंड मेरिट लिस्ट में आ सकता है? तो दोस्तों सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम तब आता है अगर कोई कैटेगरी का बच्चा अपनी जो फीस है वो नहीं भरता और एडमिशन जो है वो नहीं लेता, तो उसकी सीट जो है वेकेंट हो जाती है और जो नेक्स्ट मेरिट लिस्ट बनती है उसमें वेकेंट जो सीटें होती हैं अलग-अलग कैटेगरी की, तो जो वेटिंग के बच्चे हैं उनको वो जो जिनके नंबर जो है एक दो पॉइंट्स नीचे हैं या फिर 1-2% नीचे हैं, तो मैक्सिमम नंबर वालों को वो ले लेते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो मेरिट लिस्ट है वो बनती हैं। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।